तो हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? आई होप कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आपके जैसे प्लेटफॉर्म पे चल रही है श्योर है। तो आप सभी का वेलकम है हमारे सभी के प्यारे से एजुकेशन के प्लेटफॉर्म पे, जिसका नाम है jr college. तो आप सभी का मोस्ट मोस्ट वेलकम है यार। लेक्चर ऑन हो गया तो प्रेजेंट हो जाओ फटाफट। क्या आज जो चैप्टर है वो लेक्चर नंबर एट है, चैप्टर नंबर सेवन है, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम नंबर टू करने वाले हैं। उसमें आप मेरे साथ बने रहो, जो कि अच्छा समय मजा आएगा करने के लिए। चलो, तो क्वेश्चन हमारे पास दिया हुआ है, On first Jan 2017, Sai Industries Nagpur purchased a machinery uh, costing one lakh sixty five thousand and spent fifteen thousand for installation charges। ठीक है, अब जो साई इंडस्ट्रीज थी उसने क्या किया, फर्स्ट जनवरी को 2015 को उसने एक मशीनरी परचेज किया और उस पर कुछ इंस्टॉलेशन चार्जेस भी स्पेंड किया। मतलब कि एक लाख पैंसठ हज़ार का मशीन खरीदा और पंद्रह हज़ार रुपये का उसने क्या किया, इंस्टॉलेशन चार्जेस पेड किए। तो दोनों को अगर कैलकुलेशन करोगी तो कितना हो जाएगा, वन एटी। मतलब कि मशीनरी कितने का पड़ा उसको, वन एटी का एक्चुअल में पड़ा। ठीक है, The estimated life of the machine is to be 10 years and the scrap value at the end of its life will be 30,000. On 1st October 2018, the inter machine was sold 15,000. ठीक है, यहाँ तक समझ में आया क्या करना है आपको, मशीनरी अकाउंट बनाने का है और आपको Depreciation अकाउंट बनाना है। ठीक है, 2016-17 का और 2018-19 का। ठीक है, तो तीन साल का आपको पूरा प्रिपेयर करना है। तो सबसे पहले वर्किंग नोट में आ जाओ। चलो, तो वर्किंग नोट में आ जाओ, लिखेंगे वर्किंग नोट। चलो, तो सबसे पहले क्या निकालेंगे हम लोग, क्या निकालेंगे हम लोग, टोटल कॉस्ट निकालेंगे। क्या लेंगे, टोटल कॉस्ट। तो क्या निकालेंगे, टोटल कॉस्ट का फॉर्मूला आपको पता है ना कि आपका जो भी कॉस्ट प्राइस रहेगा, जो भी आपका कॉस्ट प्राइस रहेगा, कॉस्ट प्राइस प्लस क्या है, इंस्टॉलेशन चार्जेस। अभी अपन क्या कर रहे हैं, कैलकुलेशन ऑफ कॉस्ट प्राइस कर रहे हैं, installation charges, calculation of cost price कर रहे हैं कि एक्चुअल कॉस्ट प्राइस कितना है। तो कॉस्ट प्राइस कितना है यहाँ पे, टोटल कॉस्ट कितना है यहाँ पे, जो टोटल कॉस्ट लिख दो, सबसे इजी समझ में आएगा आपको। फिर कॉस्ट प्राइस था one lakh sixty five thousand plus spend installation spend किया था पंद्रह हजार। उसने कितना स्पेंड किया था इंस्टॉलेशन के लिए, पंद्रह हजार रुपये किया था। मतलब ये कितना हो जाएगा, टोटल कॉस्ट मेरा कितना हो जाएगा, वन लाख एट्टी थाउजेंड हो जाएगा। सिंपल है। अब मुझे निकालना हो Depreciation, तो उसके लिए भी एक फॉर्मूला है। Depreciation क्या है, total cost of one asset क्या है, original cost of one asset, original cost of an asset minus scrap value ठीक है। इसके बाद क्या है देखो नीचे क्या आएगा, estimated life of an asset, estimated life of an assets, bracket में लिख दो ईयर्स, ठीक है। समझ गए बच्चों यहाँ तक? चलो अब मैं क्या करूँ, इसको थोड़ा ऊपर ले लो बिकॉज जगह हमको और चाहिए, तो इसको थोड़ा ऊपर ले लेंगे वर्किंग नोट को। चलो तो इसको मैं थोड़ा यहाँ पे कर दूं, समझ में आया आपको? चलो बहुत बढ़िया है। चलो अब क्या है, टोटल ओरिजिनल कॉस्ट कितना है, 1,80,000 ओरिजिनल कॉस्ट है मेरा, बहुत बढ़िया। माइनस स्क्रैप वैल्यू कितना है, स्क्रैप वैल्यू तो मुझे क्वेश्चन में ही मालूम पड़ेगा बच्चों। स्क्रैप वैल्यू कितना है मेरा, scrap value of the individual कितना है, 30,000 है। स्क्रैप वैल्यू कितना है, 30,000 है। तो स्क्रैप वैल्यू कितना है, 30,000। ईयर कितना है बच्चों, 10 ईयर है। देख लो उसमें क्वेश्चन में आपको दिया होगा 10 ईयर है, ठीक है, समझ गया यहाँ तक। तो थर्टी वन लाख एट्टी में से जाएगा तो कितना बचेगा, 1,50,000 बचेगा। नीचे कितना आ जाएगा, टेन, टेन वन ज़ा टेन, टेन फिफ्टीन ज़ा फिफ्टीन, मतलब कितना आ जाएगा, 15,000 आ जाएगा, बरोबर। टेन वन ज़ा टेन और टेन फिफ्टीन ज़ा डेढ़ सौ, बरोबर। तो कितना हो जाएगा, पाँच पंद्रह हजार हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 15,000। मतलब कि मेरा Depreciation कितना है बच्चों, 15,000 पर ईयर का है। कितना है, 15,000 क्या है ये पर ईयर का है, पर एनम Depreciation है मेरा, ठीक है। यहाँ तक समझ गया। अब बात करें ईयर की, तो कभी चालू हुआ है, फर्स्ट जैन 2017 को चालू हुआ है। तो यहाँ पे लिखूंगा फर्स्ट जैन 2017 को चालू हुआ है। ये खत्म कभी होगा, 31 मार्च 2017 को खत्म हो जाएगा, बरोबर। एक ईयर खत्म हो गया, फिर सेकेंड ईयर चालू होगा कभी, फर्स्ट अप्रैल 2017 में चालू होगा। ये खत्म कभी होगा, ये खत्म होगा 31 मार्च को 2018 को खत्म हो जाएगा, बरोबर। फिर वापस फर्स्ट अप्रैल 2018 में बिजनेस चालू हो जाएगा और ये खत्म हो जाएगा 31 मार्च को 2019 को खत्म हो जाएगा, बरोबर। समझ में आया? तो अपने को 3 ईयर का ही करना है, मतलब 2019 तक ही करना है। तो मेरे लिए ये फर्स्ट ईयर हो जाएगा, ये सेकेंड ईयर हो जाएगा, ये थर्ड ईयर हो जाएगा। अंडरस्टैंड है बच्चों? चलो तो अब फर्स्ट ईयर में आप क्या कर रहे हो, देखो सबसे पहले आप देखो फर्स्ट ईयर में आप क्या कर रहे हो, उसका आपको क्या करना पड़ेगा, जनरल एंट्री पहले प्रिपेयर करना पड़ेगा। तो चलो जनरल एंट्री में मैं आ गया। अब देखो क्या हो रहा है, फर्स्ट जैन को आप क्या कर रहे हो, मशीनरी परचेस कर रहे हो। चलो फर्स्ट जैन को मशीनरी परचेस कर रहे हो, तो यहाँ पे डालेंगे फर्स्ट जैन 2017। अब मशीनरी अगर परचेस कर रहे हो तो मशीनरी क्या आएगा, मशीनरी आपके पास आएगा तो मशीनरी अकाउंट क्या हो जाएगा, डेबिट। आपके पास से क्या जाएगा, आपके पास से पैसा जाएगा तो बैंक अकाउंट क्या हो जाएगा, क्रेडिट। अभी सिंपल सी बात है, 1,65,000 का मशीन था आपका, प्लस 15,000 आपने क्या किया, इंस्टॉलेशन चार्जेस दिया, तो मतलब कि कितना हो जाएगा, 1,80,000। आपके बैंक से कितना पैसा जाएगा, 1,80,000। सिंपल है। चलो उसके बाद देखेंगे क्वेश्चन में क्या बोला गया है। फिर क्या बोला गया है, तो value of the of his life will be 30,000 on 1 October 2018। अब डायरेक्ट क्या हुआ है, फर्स्ट अक्टूबर 2018 में क्या हुआ है, सोल्ड हुआ है। फर्स्ट अक्टूबर 2018 में डायरेक्ट क्या हुआ है, सोल्ड हुआ है। मतलब फर्स्ट अक्टूबर 2018 कहाँ पे आएगा, यहाँ पे आएगा, लास्ट ईयर में आएगा। कहाँ पे, थर्ड ईयर में आएगा, क्योंकि अप्रैल के बाद आता है ना मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, मतलब कि तीसरे वाले साल में ये सब आएगा। सोल्ड हुआ है तीसरे वाले साल में, बाकी ये दोनों साल में कुछ नहीं हुआ है। तभी आपको क्या निकालना पड़ेगा, आपको Depreciation चार्ज करना, क्या करना होगा, Depreciation चार्ज करना होगा। तो चलो करेंगे Depreciation चार्ज। अब यार कभी चालू हुआ है, फर्स्ट जैन को चालू हुआ है। फर्स्ट जैन आपने यूज किया, फरवरी यूज किया, मार्च यूज किया। मार्च में क्या हुआ, आपका बिजनेस थर्टी फर्स्ट मार्च को बंद हो गया, मतलब इस साल आपने सिर्फ 3 मंथ यूज किया, तो आपको Depreciation सिर्फ 3 मंथ में निकालना होगा बच्चों। यहाँ पे क्या लिखेंगे, थर्टी फर्स्ट मार्च 2017, ठीक है, खत्म होगा बिजनेस। अब Depreciation निकालने का जनरल एंट्री है, Depreciation अकाउंट क्या होता है, ऑलवेज डेबिट होता है। नीचे किसके लिए डेबिट होगा, मशीनरी के लिए होगा, तो मशीनरी अकाउंट क्या हो जाएगा, क्रेडिट। अब इस Depreciation को कहाँ पे ट्रांसफर करना होगा, प्रॉफिट एंड लॉस में क्या करना होगा, ट्रांसफर करना होगा सेम डेट के दिन। तो यहाँ पे लिखना है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट क्या हो जाएगा, डेबिट। अभी किसको ट्रांसफर कर रहे हो, Depreciation को ट्रांसफर कर रहे हो, तो Depreciation क्या हो जाएगा आपके लिए, क्या हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा। सिंपल है। अब निकालने की बात करूँ तो मुझे पता है कि 15,000 मेरा आया था Depreciation पर ईयर का, मुझे मैंने 3 ही मंथ यूज किया तो मैं सिर्फ 3 मंथ का ही दूंगा ना, तो थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व हो गया, बरोबर। जनवरी फरवरी मार्च 3 ही महीना यूज कर रहा हूँ, बरोबर। तो कितना हो गया, 15,000 को 4 से करो तो कितना हो जाएगा, देखो 15,000 को 4 से करो तो कितना आता है, देखो चलो कैलसी ले लेंगे फटाक से।
पंद्रह हज़ार क्या है डिवाइड बाय फोर, कितना आया थ्री सेवन फाइव जीरो आ रहा है, कितना आ रहा है थ्री सेवन फाइव जीरो। तो आप कितना दोगे, थ्री सेवन फाइव जीरो दोगे ना, तो यहाँ पे मुझे लिखना है ना थ्री सेवन फाइव जीरो, इधर भी कितना आएगा three seven five zero. Profit and loss में अगर ट्रांसफर करोगे तो भी कितना आएगा थ्री सेवन फाइव जीरो। तो ये चीज़ें आपका हो गया। अब आपका जो एक साल था वो ख़त्म हो गया, एक साल चालू भी हुआ ख़त्म हो गया। अब एक साल का आपको रिकॉर्ड करना है, कहाँ पे रिकॉर्ड करना है, आपके लेजर में रिकॉर्ड करना है, ठीक है, आपके मशीनरी और Depreciation अकाउंट में। तो सबसे पहले मशीनरी यहाँ पे दिया है, तो मशीनरी कहाँ दिया है, डेबिट में दिया है, तो मशीनरी अकाउंट के डेबिट में आपको रिकॉर्ड करना है। तो लिखेंगे आप फर्स्ट जैन टू थाउजेंड सेवनटीन। आप मशीन Depreciation दिया है, आपको मशीनरी दिया है डेबिट में, तो आप मशीनरी के डेबिट साइड में रिकॉर्ड तो कर रहे हो, बट मशीनरी अकाउंट के डेबिट साइड में मशीनरी अकाउंट का नाम नहीं आता। आपको पता है कि उसके अकाउंट में उसका नाम नहीं यूज करना है, तो आप अपोजिट पे नाम किसका है, बैंक का है, तो यहाँ पे लिखेंगे टू डेबिट साइड पे ऑलवेज आपको टू यूज करना है बच्चों, टू बैंक अकाउंट कितना है बच्चों, वो एक लाख अस्सी हजार है, ठीक है। चलो फिर जनरल एंट्री देखेंगे। उसके बाद में कहीं मशीनरी दिख रहा है, हाँ दिख रहा है, तो कहाँ दिख रहा है मशीनरी, यहाँ पे मशीनरी आपको दिख रहा है क्रेडिट साइड में, कितना है थ्री सेवन फाइव जीरो। तो मशीनरी अकाउंट के क्रेडिट साइड में रिकॉर्ड करना पड़ेगा, तो मशीनरी अकाउंट का क्रेडिट साइड ये है, ठीक है, सॉरी हाँ ये है मशीनरी अकाउंट का क्रेडिट साइड ये, मैंने यहाँ पर लिखना भूल गया, मैं यहाँ पे लिख दूँ पहले मशीनरी अकाउंट, मशीनरी अकाउंट, ठीक है। तो ये है। अब क्रेडिट साइड में कभी होगा Depreciation हो रहा है, तो Depreciation कब होगा, थर्टी फर्स्ट मार्च को होगा, कभी होगा टू थाउजेंड सेवनटीन के दिन, तो कितना होगा। अब फर्नीचर अकाउंट क्या था, मशीनरी अकाउंट कहाँ था, क्रेडिट में था, तो क्रेडिट में तो रिकॉर्ड करेंगे, बट मशीनरी अकाउंट के कॉलम में मशीनरी अकाउंट का नाम ना आए तो अपोजिट में नाम किसका है, अपोजिट में नाम है Depreciation का, तो नाम किसका आएगा, Depreciation का आएगा। यहाँ पे बाय, आप क्रेडिट में आपको ऑलवेज क्या यूज करना है, बाय यूज करना है, तो कितना है थ्री सेवन फाइव जीरो, तो मैंने लिख दिया थ्री सेवन फाइव जीरो। तो यहाँ तक आपको समझ गया। अब देखिए इसमें तो ये हो गया मशीनरी का, अभी आपको बोला है कि Depreciation भी आपको लिखना है, तो यहाँ पे तो कहीं दिख रहा है, हाँ दिख रहा है, कहाँ दिख रहा है, डेबिट में दिख रहा है Depreciation, तो Depreciation अकाउंट के डेबिट साइड में रिकॉर्ड करना होगा। तो डेट कभी आएगा thirty two thousand seventeen, thirty first March के दिन आएगा। अब Depreciation अकाउंट में Depreciation का नाम नहीं आएगा, इसके लिए अपोजिट में किसका है, अपोजिट में मशीनरी का, तो क्या आएगा टू मशीनरी अकाउंट, कहाँ आएगा टू मशीनरी अकाउंट डेबिट, कितना है थ्री सेवन फाइव जीरो, मैंने लिख दिया। फिर देखो कहीं दिख रहा है कि आपको Depreciation, कहीं दिख रहा है, हाँ दिख रहा है, कहाँ पे दिख रहा है, क्रेडिट में दिख रहा है, तो Depreciation अकाउंट के क्रेडिट में रिकॉर्ड करना है। सेम डेट है थर्टी फर्स्ट मार्च 2017 के दिन ही है। अब उसके कॉलम में उसका नाम नहीं होगा तो अपोजिट में नाम किसका है, अपोजिट में नाम है प्रॉफिट एंड लॉस का, तो नाम किसका आएगा, प्रॉफिट एंड लॉस का आएगा, क्योंकि अपोजिट में नाम उसका ही है ना। अब यहाँ बाय यूज इसलिए कर रहा हूँ कि आपको क्रेडिट पे ऑलवेज क्या बाय यूज करना है, बरोबर। तो 3750 मैंने लिख दिया, 3750 खत्म हो गया। अब एक ईयर खत्म हो गया आपका, अब एक ईयर का टैली करना बाकी है, तो इसको टैली करो कितना आएगा, 1,80,000 आ जाएगा। इसको टैली करो थ्री, इधर भी सेम वही आएगा, 1,80,000। चलो एक लाख, वन लाख एट्टी थाउजेंड बरोबर। अब 1,80,000 में से अगर आप थ्री सेवन फिफ्टी लेस करोगे तो कितना आएगा, एक लाख अस्सी हज़ार में कितना आएगा, देखो कैलकुलेशन करके देखेंगे आप लोग। One lakh eighty thousand minus three seven five zero कितना आया, one seven six two five zero, one seven six two five zero बरोबर आ रहा है। चलो अब इसको क्या बोलोगे, इसको आप लोग बोलते हैं बाय बैलेंस कैरी डाउन। कभी होगा ये, ये होगा थर्टी फर्स्ट मार्च के दिन ही होगा, सेम ईयर में ही होगा। अब जो आपने यहाँ पे कैरी डाउन किया वो क्या होगा, यहाँ पे फर्स्ट टू थाउजेंड सेवेंटीन में नया चालू होगा बिजनेस, फर्स्ट अप्रैल को, तो क्या हो जाएगा, ब्रॉड डाउन हो जाएगा। तो लिखेंगे टू बैलेंस ब्रॉड डाउन। कितना कैरी डाउन किया आपने, one seven six two five zero, one seven six two five zero. ये ईयर खत्म होगा तो इसको डबल कर दो, ये ईयर खत्म हो गया इसको दो मार्क कर दो, खत्म हो गया एक ईयर। अभी नेक्स्ट ईयर चालू हो गया। चलो अभी नेक्स्ट ईयर जब चालू हो रहा है वर्किंग में आ जाओ, मतलब कि आपका ये साल का पूरा खत्म हो गया। अब फर्स्ट अप्रैल 2017 में चालू हो रहा है, थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 में खत्म हो रहा है। तो देखो कुछ हो रहा है क्वेश्चन में, देखो फर्स्ट अप्रैल 2017 से चालू हो रहा है, थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 में खत्म हो रहा है। मतलब कुछ हो रहा है क्या नहीं, ये कभी हो रहा है, ये अक्टूबर में हो रहा है, तो मतलब कि मार्च में तो 2018 खत्म हो जाएगा। जब 2018 फर्स्ट अप्रैल से चालू होगा तो वो ईयर में होगा, मतलब ये तीसरे ईयर में होगा। तो सेकंड ईयर में कुछ नहीं है, तो सेकंड ईयर में जब कुछ ना हो तो आपको क्या करना होगा, सिर्फ Depreciation क्या होगा, चार्ज करना होगा। और आप सभी को पता है कि Depreciation मेरा क्या है, पर ईयर का कितना है, पंद्रह हजार है। पर ईयर का कितना है Depreciation मेरा, पंद्रह हजार है। आप सभी को पता है बच्चों ये चीज़ें, ठीक है। तो जब भी Depreciation चार्ज करोगे तो जनरल एंट्री क्या होगा, देखो जनरल एंट्री में करके दिखाता हूँ। अब बिजनेस कभी चालू होगा, फर्स्ट अप्रैल को चालू होगा, 2017 में चालू होगा, थर्टी फर्स्ट मार्च को खत्म होगा, बरोबर। तो अब इस साल में आपने कुछ परचेज नहीं किया, कुछ सेल नहीं किया, तो क्या करना पड़ेगा आपको, सिर्फ Depreciation चार्ज करना होगा। तो जब भी आप Depreciation चार्ज करोगे बच्चों, तो Depreciation आप कभी चार्ज करोगे, Depreciation आप चार्ज, चार्ज करोगे 2018 में, कभी चार्ज करोगे 2018 में। तो यहाँ पे लिखना है 2018 थर्टी फर्स्ट मार्च के दिन चार्ज करोगे। अब इससे आप Depreciation भी चार्ज करोगे तो क्या आपको पता है ना उसका Depreciation का एंट्री क्या होता है, होता है ना Depreciation account debit.
Depreciation account debit to किसका नाम आएगा नीचे, नीचे नाम आएगा आपके मशीनरी का, क्योंकि आप मशीनरी के लिए क्या कर रहे हो, Depreciation चार्ज कर रहे हो बच्चों, तो मशीनरी अकाउंट क्या हो जाएगा, क्रेडिट। अब Depreciation को क्या करना पड़ता होगा, वापस अपने को ट्रांसफर करना है, किसमें ट्रांसफर करना है, प्रॉफिट एंड लॉस में। तो यहाँ पे लिखना है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा। अब किसको अपन ट्रांसफर कर रहे हैं, Depreciation को ट्रांसफर कर रहे हैं, तो क्रेडिट में नाम किसका आएगा, Depreciation का आएगा बच्चों, Depreciation, ठीक है। अब कितना आपको पता है कि पर कितना मेरा पंद्रह हज़ार है, तो अब इस साल पूरे साल आपने यूज़ किया है तो कितना निकालोगे Depreciation, पंद्रह हज़ार पूरा निकालोगे, तो यहाँ भी पंद्रह हज़ार, प्रॉफिट लॉस ट्रांसफर करोगे तो वहाँ भी पंद्रह हज़ार, इस तरीके से हो गया। अब देखिए यहाँ कहीं मशीनरी का नाम दिख रहा है, हाँ दिख रहा है, कहाँ दिख रहा है, क्रेडिट साइड में दिख रहा है, तो मशीनरी अकाउंट के क्रेडिट साइड में उसको रिकॉर्ड करना पड़ेगा। तो कभी निकल रहा है वो थर्टी फर्स्ट मार्च को हो रहा है, कभी हो रहा है थर्टी फर्स्ट मार्च को हो रहा है, ईयर कभी ये टू थाउजेंड एटीन में डायरेक्ट हो रहा है। तो यहाँ पे क्या लिखोगे, यहाँ पे लिखोगे बाय Depreciation, because उसके अकाउंट में उसका नाम नहीं यूज होगा, तो अपोजिट में नाम किसका है, Depreciation का है, तो नाम यूज होगा Depreciation का। कितना है, पंद्रह हज़ार है, ठीक है। और कहीं देखो कुछ दिख रहा है क्या, जनरल में देखो कुछ दिख रहा है, मशीनरी कहीं दिख रहा है, नहीं दिख रहा है। तो इस ईयर में इतना ही था। अब इस ईयर को क्या करना होगा, टैली करना होगा। तो टैली करने के लिए आपको कितना दिया, one seven six two five zero, तो यहाँ भी कितना आएगा one seven six two five zero, ठीक है। अब मैं कैलकुलेशन ले लूँ one seven six two five zero करके, चलो one seven six two five zero minus कितना है, फिफ्टीन थाउजेंड है। अगर मैं लेस करूँ तो कितना आएगा मेरा one six one two five zero, one six one two five zero. तो इसको आप लोग क्या बोलोगे, इसको बोलोगे बाय बैलेंस कैरी डाउन, ठीक है। कभी कैरी डाउन होता है, ये होगा थर्टी फर्स्ट मार्च को, उसी ईयर में होगा, ठीक है। अब ये थर्टी फर्स्ट मार्च टू थाउजेंड एटीन में क्या हुआ, वहां पे गया, तो यहाँ पे क्या होगा, फर्स्ट अप्रैल को टू थाउजेंड एटीन में ही क्या हो जाएगा, टू बैलेंस ब्रॉड डाउन। कितना है बच्चों, one lakh sixty one thousand two fifty, कितना है, one lakh sixty one thousand two fifty, ठीक है। अब बात करें मशीन Depreciation का, अभी Depreciation का भी रिकॉर्ड करना है, तो Depreciation यहाँ पे कहाँ पे है, डेबिट साइड में है, तो Depreciation अकाउंट के डेबिट साइड में रिकॉर्ड करना पड़ेगा। तो डेट ये तो पूरा टैली करना है ना, ये टैली कर दो तो पूरा टैली हुआ, मतलब कुछ नहीं करना है, कुछ डालना भी नहीं है, कुछ लेना भी नहीं है, तो ये क्या हुआ, पूरा टैली हो गया। तो ये खत्म कर दो ईयर। चलो अभी कभी हो रहा है टू डायरेक्ट, अब क्या हो रहा है, टू थाउजेंड एटीन में हो रहा है, क्या हो रहा है, टू थाउजेंड एटीन में क्या हो रहा है, थर्टी फर्स्ट मार्च के दिन हो रहा है, कभी थर्टी फर्स्ट मार्च के दिन हो रहा है। अब Depreciation यहाँ पे कहाँ पे है, डेबिट में है, तो मैं डेबिट में रिकॉर्ड कर रहा हूँ, बट Depreciation अकाउंट में Depreciation का नाम नहीं यूज कर रहा है, इसके लिए अपोजिट में किसका है, मशीनरी का है, तो मैं यहाँ यूज करूंगा टू मशीनरी, क्या यूज करूंगा, to machinery account कितना है बच्चों, पंद्रह हज़ार है, तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा पंद्रह हज़ार। फिर देखो कहीं दिख रहा है क्या और, हाँ दिख रहा है ना, कहाँ दिख रहा है Depreciation, दिख रहा है क्रेडिट में दिख रहा है, कहाँ पे दिख रहा है, क्रेडिट में Depreciation दिख रहा है। तो आपको कहाँ रिकॉर्ड करना होगा, Depreciation अकाउंट के क्रेडिट में रिकॉर्ड करना होगा। तो सेम थर्टी फर्स्ट मार्च के दिन हुआ है, थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 में हुआ है। तो यहाँ पे क्या आएगा, बाय अपोजिट पे नाम किसका है, अपोजिट में नाम है प्रॉफिट एंड लॉस का है, बरोबर। तो यूज किसका नाम करेंगे, प्रॉफिट एंड लॉस का नाम यूज करेंगे। तो लिखेंगे by profit and loss account कितना है बच्चों, पंद्रह हजार है, तो पंद्रह हजार, तो क्या होगा, ये भी टैली हो जाएगा। तो पंद्रह हजार यहाँ भी आएगा और सेम पंद्रह हजार यहाँ भी आ जाएगा। ओके, मतलब क्या हो गया आपका सम क्या हो गया, टैली हो गया, दो ईयर खत्म हो गया। वर्किंग नोट में आ जाओ। अभी देखो आपका यहाँ पे दो ईयर खत्म हो गया, ये भी खत्म हो गया, अब ये लास्ट ईयर बचा हुआ है। अब देखो लास्ट ईयर में क्या क्या हो रहा है, अब लास्ट ईयर में देखो क्या क्या हो रहा है, क्वेश्चन में आ जाओ। अब लास्ट ईयर में कुछ नहीं हो रहा है, सिर्फ एक ही चीज हो रहा है कि आप क्या कर रहे हो, फर्स्ट अक्टूबर टू थाउजेंड को the entire machine was sold, मतलब कि जो आपने मशीन ली थी वो क्या करोगे आप, सोल्ड करोगे। कितने में सोल्ड करोगे, डेढ़ लाख में सोल्ड करोगे, मतलब एक लाख पचास हजार में क्या करोगे आप, सोल्ड करने वाले हो, ठीक है। तो सिंपल सी बात है। तो सबसे पहले आपने को क्या करना है, Depreciation निकालना है। सबसे पहले क्या करना है आपको, Depreciation निकालना है। अब आपके पास यहाँ पे एक ही मशीन थी, आपके पास क्या थी, एक ही मशीन थी। अगर आप एक मशीन छह महीने में ही बेच दोगे तो पूरे साल उसको बिजनेस चलाओगे नहीं चला पाओगे ना, क्योंकि बिजनेस अब तीन साल तो करना है, बट आपको मशीनरी जो है वो ढाई साल में बिक जा रही है, तो आप बिजनेस कैसे करोगे। मतलब आपको अकाउंट क्या करना है, ढाई साल पे प्रिपेयर करना है। तो अभी कब बिक रही है, ये फर्स्ट अक्टूबर को बिक रही है। और आपका बिजनेस कभी चालू होगा, आपका बिजनेस चालू होगा 2018 को फर्स्ट अप्रैल को, बरोबर, चलेगा 2019 को मार्च तक, बरोबर। अब इसके बीच में आपने एक अक्टूबर को क्या कर दिया, मशीनरी सोल्ड कर दिया, मतलब वहीं पे आपका तामझाम खत्म हो गया। तो कब कितना महीना यूज कर रहे हो, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर। एक अक्टूबर को तो मशीनरी बिक जाएगी, मतलब कितना सिक्स मंथ यूज कर रहे हो। तो पहले आपको सिक्स मंथ क्या करना होगा, Depreciation निकालना होगा मशीनरी पे। तो देखो ये मेरा जनरल एंट्री है, यह कहाँ हुआ, 2018 को थर्टी फर्स्ट मार्च का हुआ, बरोबर। 2018 को थर्टी फर्स्ट मार्च को बिजनेस चालू हुआ। अब ये पेज भर गया तो मैं क्या करूँगा, एक न्यू पेज ले लूंगा। तो चलो मैं एक न्यू पेज यहाँ पे बना लेता हूँ आपको जरा समझाने के लिए, जनरल एंट्री के लिए, जिससे आपको बहुत हेल्प करेगा। ये लेक्चर्स आपको बहुत हेल्प करेगा, बहुत हेल्प कर रहा होगा, सही बात है। चलिए तो यहाँ पे जेएफ हो जाएगा, यहाँ पे डेबिट और क्रेडिट हो जाएगा, आपको पता है। चलो तो अभी क्या हो रहा है, यहाँ पे बिजनेस कभी चालू हो रहा है two thousand eighteen March, thirty first March को क्या हो रहा है, सब कुछ हो गया, ठीक है। अब ये यहाँ पे क्या हो रहा है, 2018 में ही, 2018 में ही क्या हो रहा है, फर्स्ट अक्टूबर को मशीनरी क्या हो रही है, सोल्ड हो रही है। तो सोल्ड होने से पहले अपने को सिक्स मंथ का Depreciation निकालना होगा। तो Depreciation का आपको पता है कि एंट्री क्या होता है, आपको पता है कि Depreciation अकाउंट अकाउंट डेबिट, नीचे किसका नाम आएगा, मशीनरी का, तो मशीनरी अकाउंट क्या हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा, बरोबर। अब जो Depreciation निकले उसको आपको ट्रांसफर करना होगा सेम डेट के दिन, फर्स्ट अक्टूबर को सेम ईयर के दिन क्या करना होगा, ट्रांसफर करना होगा। कहाँ ट्रांसफर करना होगा, प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर करना होगा। तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट क्या हो जाएगा हमारे लिए, डेबिट हो जाएगा, सिंपल है। और नीचे किसका नाम आएगा, नीचे आपका नाम आएगा Depreciation का, क्योंकि आप ट्रांसफर किसको कर रहे हो, आप लोग ट्रांसफर कर रहे हो Depreciation अकाउंट को, ठीक है, सिंपल है। तो यहाँ पर आपका क्या हो गया, खत्म हो गया है। कितना ट्रांसफर करोगे, आप सभी को पता है कि आपका पंद्रह हजार पूरे साल का है, आपका पंद्रह हजार पूरे साल का है, बट यहाँ पे कितना हो रहा है, सिर्फ सिक्स मंथ यूज हो रहा है। तो फिफ्टीन अपॉन हंड्रेड, सॉरी कितना परसेंट बोला है, पंद्रह हजार है ना अपना, तो पंद्रह हजार into six by twelve, six one जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, मतलब कितना आएगा सात हजार पांच सौ। कितना आएगा बच्चों, सात हजार पांच सौ आ जाएगा, सिंपल है। तो यहाँ पे मैं लिख दूं सात हजार पांच सौ, यहाँ भी कितना आएगा सात हजार पांच सौ, यहाँ भी कितना आएगा सात हजार पांच सौ, यहाँ भी कितना आएगा सात हजार पांच सौ, ठीक है। अब क्या हो रहा है, फर्स्ट अक्टूबर को क्या कर रहे हो आप, सोल्ड कर रहे हो उसी दिन, फर्स्ट अक्टूबर को क्या कर रहे हो, मशीनरी सोल्ड कर रहे हो। जब भी आप मशीनरी सोल्ड करोगे तो क्या होगा, पैसा आएगा कि जाएगा, अरे पैसा आएगा ना, तो बैंक अकाउंट क्या हो जाएगा, डेबिट, प्लस आपके पास से क्या जाएगा, आपके पास से मशीनरी जाएगा। कहाँ जाएगा, आपके पास से मशीनरी अकाउंट क्या होगा, जाएगा, ठीक है। मशीनरी अकाउंट आपके पास से क्या होगा, जाएगा। तो पैसा कितना आ रहा है, आप कितने में बेच रहे हो, आप बेच रहे हो डेढ़ लाख में, तो पैसा यहाँ पे कितना आएगा, यहाँ पे आएगा डेढ़ लाख रुपया आ जाएगा। अब मशीनरी कितने की जा रही है, देखो अब यहाँ पे मैं आपको समझा रहा हूँ पूरा चीज, यहाँ पे समझाता हूँ, ठीक है। अब मशीनरी कितने की जा रही है, क्योंकि आपने फर्स्ट ईयर में कितना चार्ज किया Depreciation, देखो फर्स्ट ईयर में आपने चालू चार्ज किया थ्री सेवन फाइव जीरो, तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा थ्री सेवन फाइव जीरो। फिर आपने चार्ज किया है पंद्रह हजार, बरोबर, Depreciation चार्ज किया ना पंद्रह हजार, देखो सेकंड ईयर में, बरोबर। थर्ड ईयर में कितना चार्ज किया है, सात हजार पांच सौ, सात हजार पांच सौ। तो इसको मैं तीनों को क्या करूँ, कैलकुलेशन करूंगा। चलो कैलकुलेशन करेंगे, three seven five zero plus पंद्रह हजार प्लस कितना है सात हजार पांच सौ, ठीक है। कितना हुआ छब्बीस हजार दो सौ पचास। और मेरा वैल्यू कितने का था, एक लाख अस्सी का मैंने लिया था। ये कितना हो गया मेरा, ये मेरा कितना हो गया छब्बीस हजार दो सौ पचास, मतलब कितना हो गया छब्बीस हजार दो सौ पचास, ठीक है। और मेरा एक्चुअल वैल्यू कितना था, एक लाख अस्सी हजार का मैंने लिया था, तो one lakh eighty thousand minus कितना करना है, ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड टू फिफ्टी, मतलब कि मेरी अब वैल्यू कितना है मशीनरी की, अब मेरी वैल्यू कितना है, जब माइनस करोगे यहाँ पे एक लाख अस्सी हजार में से इसको माइनस करोगे तो कितना आएगा, वो एक लाख तिरपन हजार सात सौ पचास। मतलब कि मेरे पास से मशीनरी कितने की जाएगी, मेरे पास से मशीनरी जाएगी एक लाख तिरपन हजार सात सौ पचास की क्या होगी, मशीनरी चली जाएगी, बरोबर, ठीक है। एक लाख तिरपन सात सौ पच्चीस की क्या होगी, मशीनरी यहाँ पे चली जाएगी, इसमें सब प्लेस कर दूं। अब इतने की मशीनरी की कीमत अब मेरे पास है, मैंने लिया था एक लाख अस्सी हजार का, बस तीन साल यूज किया तो उस पर Depreciation निकालने के बाद मैंने जब Depreciation एक्चुअल अमाउंट से माइनस किया तो मुझे मिला ये अमाउंट। मतलब ये मेरा आज के डेट में मेरे मशीन की वैल्यू कितना है, एक लाख तिरपन सात सौ पचास है, और मैं बेच कितने का रहा हूँ, एक लाख पचास हजार का बेच रहा हूँ। तो मुझे यहाँ पे लॉस हो रहा है कि प्रॉफिट हो रहा है? अरे सिंपल सी बात है ना, लॉस हो रहा है ना बच्चों। तो कितने का लॉस हो रहा है, थ्री सेवन फाइव जीरो का लॉस हो रहा है। कितना, सैंतीस सौ पचास का आपको क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। तो थ्री सेवन फाइव जीरो का क्या हो रहा है यहाँ पे आपको लॉस हो रहा है। तो लिखना है पचास पचास तो थ्री सेवन फाइव जीरो का यहाँ पे क्या हो रहा है, लॉस। तो लिखना है लॉस ऑन मशीनरी। क्या लिखना है, लॉस ऑन मशीनरी। क्या लिखा मैंने, लॉस ऑन मशीनरी यहाँ पे मैंने लिख दिया, सिंपल है। अब जो ये लॉस हुआ इसको आपको क्या करना पड़ेगा, ट्रांसफर करना पड़ेगा। मैंने आपको बोला है कि नॉमिनल रूल का आपको पता है कि all expenses and losses in the debit side, all incomes and gains in the credit side में आता है। तो यहाँ पे जब आप ट्रांसफर करोगे तो फर्स्ट अक्टूबर को ट्रांसफर करना होगा। तो क्या लिखोगे, profit and loss, profit and loss account क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा। मतलब आपको लॉस हुआ है तो क्या होता है, लॉस कभी भी डेबिट में आता है और इनकम्स एंड गेन्स कहाँ पे आता है, क्रेडिट में आता है। तो लॉस कितना हुआ है, थ्री सेवन फाइव जीरो हुआ है लॉस। कितना हुआ है लॉस, थ्री सेवन फाइव जीरो क्या हुआ है, मुझे यहाँ पे लॉस हो गया है, ठीक है। समझ में आया। नीचे नाम किसका आएगा, नीचे नाम आएगा टू लॉस ऑफ सेल। क्या आएगा, to loss, to loss on sale of machinery. कहां पे आएगा, to loss of sale of machinery, ठीक है। ये डेबिट था, ये कट हो जाएगा, ये था, ये कट हो जाएगा, बचेगा क्या, profit and loss account to machinery account और profit and loss account. Simple है, और कुछ बचेगा नहीं बचेगा। तो यहाँ पे सब हो गया, जनरल एंट्री मैंने इस तरीके से कर दिया। अब मुझे इसको रिकॉर्ड करना है, ठीक है। सबसे पहले कहाँ पे Depreciation, जहाँ पे मशीनरी कहाँ है, क्रेडिट में है, तो मशीनरी अकाउंट में आना है पहले। मशीनरी अकाउंट में मैं आ गया, अब मशीनरी अकाउंट में क्रेडिट में रिकॉर्ड करना पड़ेगा, ठीक है। तो क्रेडिट में कब रिकॉर्ड हो रहा है, देखो मशीनरी अकाउंट के क्रेडिट में कब रिकॉर्ड हो रहा है, मशीनरी अकाउंट फर्स्ट अप्रैल को चालू हो रहा है 2018 में, तो यहाँ पे कभी हो रहा है फर्स्ट अक्टूबर। क्या हो रहा है, फर्स्ट अक्टूबर को क्या कर रहे हो अपन 2018 में ही क्या कर रहे हो, चार्ज कर रहे हो। क्या चार्ज कर रहे हो, Depreciation. अब मशीनरी अकाउंट कहाँ था, क्रेडिट में था, तो मैं क्रेडिट में रिकॉर्ड कर रहा हूँ, बट मशीनरी अकाउंट में मशीनरी का नाम ना यूज हो तो उसका अपोजिट में मैं बाय Depreciation का, तो मैं क्या कर रहा हूँ, Depreciation का नाम यूज कर रहा हूँ। तो कितना आएगा, सात हजार पाँच सौ। आपके साथ आपको देखो उसमें दिया है, जनरल एंट्री मैंने बना के दिया है, सात हजार पाँच सौ मैंने लिख दिया, बराबर। अब देखो मशीनरी यहाँ कहीं दिख रहा है क्या, मशीनरी दिख रहा है, कहाँ दिख रहा है, यहाँ पे क्रेडिट में दिख रहा है। कहाँ पे दिख रहा है मशीनरी, क्रेडिट में दिख रहा है। कितना दिख रहा है, तीन हजार सात सौ पचास। कितना दिख रहा है, तीन हजार सात सौ पचास, ठीक है। यहाँ मशीनरी कहाँ पे, क्रेडिट में, कितना है, पंद्रह हजार तीन सौ सात सौ पचास। तो मशीनरी अकाउंट के क्रेडिट में तो मैं रिकॉर्ड करूंगा, मशीनरी अकाउंट के क्रेडिट में मैं रिकॉर्ड करूंगा, बट क्या होगा, फर्स्ट अक्टूबर। अब मशीनरी अकाउंट में मशीनरी का नाम नहीं यूज होगा तो अपोजिट पे नाम किसका है, तो अपोजिट पे नाम है बाय बैंक का नाम है। बाय बैंक कितना आ रहा है, डेढ़ लाख रुपए आ रहा है बाय बैंक से। और नीचे क्या है, क्या है, by loss on sale, loss है, सेल पे लॉस हुआ है कितना, थ्री सेवन फाइव जीरो का, सैंतीस सौ पचास का क्या हुआ है, लॉस हुआ है। देखो थ्री सेवन फाइव जीरो का लॉस हुआ है। बाकी कहीं मशीनरी आपको दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, बस मशीनरी का काम खत्म हो गया। अब करना है Depreciation का काम। तो Depreciation यहाँ पे कहाँ पे है, डेबिट साइड में कितना है, सात हजार पांच सौ है। तो Depreciation अकाउंट में आना है आपको और डेबिट साइड में रिकॉर्ड करना है। तो टू थाउजेंड एटीन, तो यहाँ पे लिखना है टू थाउजेंड एटीन फर्स्ट था, डेबिट साइड में है ना, तो डेबिट साइड में रिकॉर्ड करना है। तो क्या नाम आएगा, two thousand eighteen thirty first March. क्या आएगा, two thousand eighteen thirty first March को क्या हो रहा है, आ रहा है। अब Depreciation अकाउंट में Depreciation का नाम नहीं आएगा तो अपोजिट पे नाम किसका है, अपोजिट पे नाम है मशीनरी का। तो किसका नाम आएगा, मशीनरी का नाम आएगा। तो लिखना है टू मशीनरी अकाउंट, कितना है, सात हजार पांच सौ। तो कितना आएगा, सात हजार पांच सौ। ये खत्म होगा, इसको डबल मार्क करो, ठीक है। दो ईयर खत्म हो गया, तीसरा ईयर चालू है, ठीक है। चलो अब कहीं मशीनरी दिख रहा है क्या, फिर दिख रहा है, कहाँ पे दिख रहा है, क्रेडिट में दिख रहा है। कहाँ पे दिख रहा है Depreciation, कहाँ पे दिख रहा है Depreciation, आपको क्रेडिट में भी दिख रहा है। बाकी कहीं आपको दिख रहा है कि Depreciation नहीं, लास्ट दिख रहा है एक अपना ऊपर डेबिट पे था, डेबिट में रिकॉर्ड किए, आप कहाँ पे है, क्रेडिट में है, तो क्रेडिट में रिकॉर्ड करना बाकी है। बाकी कहीं दिख रहा है Depreciation, कहीं भी Depreciation नहीं दिख रहा है, तो ये कहाँ पे है, क्रेडिट में है, तो आपको क्रेडिट में रिकॉर्ड करना पड़ेगा Depreciation अकाउंट में। तो Depreciation अकाउंट में क्रेडिट में आ गया, तो यहाँ पर डालेंगे फर्स्ट अक्टूबर टू थाउजेंड एटीन। अब Depreciation अकाउंट में Depreciation का नाम नहीं यूज होगा तो अपोजिट में नाम किसका है, अपोजिट में नाम है बाय प्रॉफिट एंड लॉस का। तो क्रेडिट में लिख रहे हो तो बाय यूज करना आप सभी को पता है, तो लिखना है by profit and loss account. Opposite में नाम किसका है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का है। देखो अपोजिट में नाम किसका है, प्रॉफिट एंड लॉस का है, तो कहां पे किसका नाम आएगा, प्रॉफिट एंड लॉस का नाम आ जाएगा। सिंपल है। चलो।
कितना है, 7500 है, 7500 मतलब ये क्या हुआ, टैली हुआ। क्या हुआ यहाँ पे, टैली हो गया है। ये 7500, 7500 क्या हो जाएगा, टैली हो जाएगा, सिंपल है। चलो अगर आप मशीनरी अकाउंट को टैली करें, अब अगर आप मशीनरी अकाउंट को यहाँ पे टैली करें तो मैं सबसे पहले बता दूं कि ये जो था ये क्या हो गया, भर गया है। तो मुझे न्यू पेज लेना पड़ेगा इसके लिए, तो मैं एक न्यू पेज फटाक से बना लूंगा टैली करने के लिए, क्योंकि आपको समझ में नहीं आएगा इसके लिए, ठीक है। चलो तो पहला होता है डेट, डेट के लिए डाला, फिर होता है पर्टिकुलर्स के लिए डाला, ठीक है, फिर आपका जेएफ के लिए डाला, फिर आपके अमाउंट के लिए डाला, ठीक है, फिर आपका सेम डेट के लिए डाला, पर्टिकुलर्स के लिए डाला, जेएफ के लिए डाला, अमाउंट के लिए डाला, ठीक है, खत्म हो गया, ठीक है। चलो तो यहाँ पे क्या हुआ, कैलकुलेशन खाली करना बाकी है। तो यहाँ पे कैलकुलेशन कितना है, 161250, ये ईयर खत्म हो गया तो उसको डबल मार्क कर दूं, ये ईयर खत्म हो गया, नेक्स्ट ईयर चालू हुआ था तो ये ईयर खत्म हो गया था, तो कितना है 161250, और कुछ है नहीं है। तो ये बड़ा है कि वो बड़ा है, अरे सिंपल सी बात है ना, यही बड़ा होगा ना, क्योंकि इसमें 1,61,000 है। अगर आप उसको कैलकुलेशन भी करोगे तो भी वो उतना नहीं जाएगा जितना आप सोच रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे कितना 1,61,250 है, तो दोनों तरफ क्या आएगा 1,61,250, यहाँ पे कितना आएगा 1,61,250। चलो अब इसको कैलकुलेशन करोगे, कैलकुलेशन करने के लिए मैं कैलसी ले लूं। चलो कितना है 7500 है पहला, 7500 प्लस फिर कितना है 1,50,000 है, 1 लाख प्लस फिर कितना है 3750, कितना हुआ 161250 हुआ। क्या हुआ 161250 हुआ, मतलब क्या हुआ ये पूरा कम क्या हो गया, टैली हो गया है अपने हिसाब से, ना कि कुछ बैलेंस डालना पड़ा ना तो कुछ बैलेंस क्या हुआ कैरी डाउन करना पड़ा। मतलब क्या हुआ ये पूरा सम क्या हो गया टैली हो गया, मतलब कि हमारा ये भी टैली हो गया और हमारा ये भी टैली हो गया, मतलब हमको कुछ डालना पड़ा ना ब्रॉड डाउन करना पड़ा ना तो कैरी डाउन करना पड़ा। मतलब क्या हुआ सम एटमोस्ट क्या हुआ सब पूरा टैली हो गया, मतलब हमारा सम क्या है एक्यूरेट राइट है। समझ में आया? तो आई होप कि आपको ये वीडियो में और अच्छे से डाउट क्लियर हो गए होंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों को शेयर करना यार, और अपने कमेंट बॉक्स में आपका प्यार जरूर देना। तब तक के लिए आप सभी को बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट टाइम लेके। तब तक के लिए बाय बाय, ख्याल रखना, स्टार रखना, ऑन रखना, खुद का ख्याल रखना, बाय बाय।